आजा परदेसी कि तेरी जिंदड़ी।
इस गदर मूवी के ऊपर शाहरुख खान का आया तगड़ा रिएक्शन। आखिर गदर मूवी ने 22 साल के बाद 9 जून को इंडिया सिनेमा में दोबारा से रिलीज़ होकर ऐसा कौन सा बॉक्स ऑफिस पर झंडा गाड़ दिया है जिसको लेके बड़े बड़े सुपरस्टार इस मूवी की तारीफ करते थकते नहीं है। अगर बात की जाए अमिताभ बच्चन ने इस मूवी के काफ़ी बड़े रिएक्शन डाला, वहीं पर शाहरुख खान का कहना था कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे दूसरी दफ़ा सुपरहिट हो चुकी है। शाहरुख खान का कहना था कि 2001 में ये मूवी रिलीज़ हुई थी, इस महीने वर्ल्ड वाइड से 133 करोड़ का कलेक्शन करके इंडिया से 70 करोड़ रुपए की कमाई की थी। शाहरुख खान का यह भी कहना था कि इस मूवी को रिलीज़ हुए बाईस साल हो चुके हैं और आज तक हम इस मूवी के बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स को नहीं तोड़ पाए। शाहरुख खान का यह भी कहना था कि सनी पाजी जो भी मूवी बनाते हैं वो अपनी दिल लगन मेहनत से बनाते हैं और सनी पाजी की जितनी भी मूवीज़ थी वह सबसे सब सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई हैं, जिसमें सबसे नंबर वन गदर मूवी आती जिसके पास सबसे ज़्यादा लाइफ टाइम टिकट्स बेचने का रिकॉर्ड है, जो आज तक बॉलीवुड का बड़े से बड़ा सुपरस्टार सलमान खान, शाहरुख खान, जितने भी बड़े सुपरस्टार इस मूवी के रिकॉर्ड्स को नहीं तोड़ पाए। इस वीडियो में बात करेंगे आज गदर मूवी को इंडिया सिनेमा में रिलीज हुए पूरे सात दिन कंप्लीट हो चुके हैं। बात करेंगे इस मूवी ने अपने डे वन से लेके डे सात तक इंडिया बॉक्स ऑफिस पे कितना कलेक्शन किया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। गाइस अगर बात करें गदर मूवी के बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स के बारे में तो गाइस इस महीने 2001 के टाइम में लाइफ टाइम में पाँच करोड़ दस लाख टिकट बेच के 2001 के टाइम में बॉक्स ऑफिस पे सबसे बड़ा रिकॉर्ड स्कैम किया, जिसको रिलीज हुए आज बाईस साल कंप्लीट हो चुके हैं और आज तक गदर मूवी का कोई भी रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाया। के जी एफ चैप्टर टू के पाँच करोड़ टिकट साल हुए, ट्रिपल आर मूवी के चार करोड़ तीस लाख, दंगल के तीन करोड़ अठहत्तर लाख। केवल बाहुबली टू और बाहुबली इस मूवी के रिकॉर्ड्स को तोड़ पाए। शाहरुख खान की फिल्म पठान वर्ल्ड वाइड से केवल तीन करोड़ पचास लाख टिकट साल आउट करने में कामयाब हो पाई है। मैं आपको बताना चाहूँगा गदर मूवी बॉक्स ऑफिस पे ऐसी तबाही मचाई, इसको देखते फिल्म मेकर ने गदर मूवी के साथ Gadar 2 बनाने का डिसीजन लिया। रिलीज करने से पहले गदर मूवी को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज करने से पहले फिल्म्स के मेकर ने गदर मूवी को 9 जून के अंदर दोबारा से इंडिया सिनेमा रिलीज होकर के गदर मूवी के लिए एक अच्छा डिसीजन लिया है। Gadar 2 आपके करीबी सिनेमा घरों के अंदर ग्यारह तारीख को दस देने आ रही, ग्यारह अगस्त वाले दिन। अगर बात करें गदर मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो गाइस इस मूवी ने अपने पहले दिन इंडिया सिनेमा से तीस लाख रुपए की कमाई की, दूसरे दिन इस मूवी ने पैंतालीस लाख, तीसरे दिन पचपन लाख, चौथे दिन इस मूवी ने पैंतीस लाख, पाँचवें दिन बत्तीस और छठवें दिन इस मूवी ने कुल मिला के तीस लाख रुपए की कमाई की और सातवें दिन ये मूवी इंडियन बॉक्स ऑफिस पे कुल मिला के गाइस पूरे 25 लाख रुपए का कमाई करने में कामयाब हो पाएगी। सात दिनों के अंदर गदर मूवी ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पे कुल मिला के दो करोड़ तीस लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया, जबकि इस मूवी को दोबारा से रिलीज करने में वी एफ एक्स और कुछ में इस मूवी ने सीन एड्स किए गए हैं। फोर के रेवोल्यूशन इस मूवी को रिलीज किया गया था। गदर मूवी का दोबारा रिलीज आउट करने में बजट सौ करोड़ था और ये मूवी दो करोड़ से ऊपर कमाई करके अब भी दूसरी दफ़ा रिलीज़ होने के बाद भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पे सुपर हिट हो चुकी है। वैसे कि अगर बात करें गदर मूवी इमोशंस है, फीलिंग्स हैं, इस मूवी का एक एक सीन आपको भाएगा, आप लोग सीट से हिल नहीं पाओगे। गदर मूवी के सॉन्ग्स, डायलॉग आपका दिल छू जाते हैं। वैसे गाइस आप लोग मूवी देखने गए हो कि नहीं, आपको मूवी कैसी लगी अपनी राय कमेंट सेक्शन में डालेगा। इस वीडियो को दिल से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो में आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी वो हंड्रेड परसेंट रियल है। तो आज के लिए इतने में आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जो आपके लिए होगी कुछ खास।